Hi friends, cookwithnishu में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि आप जानते हैं, आज हम बनाने वाले हैं सर्दियों में स्पेशल बनने वाला gajar Ka halva. ये बहुत ही इंस्टेंट बन के तैयार होगा और बहुत ही इजीली। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहले मैंने आधा किलो गाजर अच्छे से धुल के कद्दूकस कर लिया है। इसके बाद मैं ले रही हूँ यहाँ पे लोहे की कढ़ाई यानी कि आयरन की। फिर इसमें हम डालेंगे दो चम्मच घी। घी हमारा अच्छी तरीके से पिघल जाए और इसे हम अच्छे से कढ़ाई में फैला देंगे। फिर इसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ सात से आठ बादाम। बादाम हम खड़े ही लेंगे और इन्हें अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। रोस्ट करने के बाद हम इन्हें डालते वक्त अच्छी तरीके से चॉप कर लेंगे, यानी कि बारीक बारीक काट लेंगे। तो देखिए बादाम हमारे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, इसे हम निकाल लेते हैं। फिर इसी घी में हम डालेंगे अपनी गाजर जो हमने कद्दूकस करके रखी थी और इसे हम मीडियम हाई फ्लेम पे कम से कम तीन से चार मिनट तक अच्छे से थोड़ा सा गला लेंगे। तो देखिए गाजर जो है वो अच्छी तरीके से गलना शुरू हो चुकी है। अब इसके बाद हम इसमें टेस्ट के लिए डालेंगे इलायची। मैंने इलायची के दाने कूट के ले लिए हैं। अगर आपको कोई और फ्लेवर पसंद है तो आप उसे भी डाल सकते हैं। फिर इसके बाद यहाँ पे मैं ले रही हूँ फुल क्रीम दूध। मैं डेढ़ कप दूध ले रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो देखिए मैंने इसमें अच्छी तरीके से इसे मिला दिया है और फिर मैं इसमें दूध ऐड कर दे रही हूँ। जैसे कि मैंने बताया कि मैं यहाँ पे डेढ़ कप दूध ले रही हूँ। अब इसे हम अच्छी तरीके से मिलाते हुए सुखा लेंगे, यानी कि जितना भी दूध हमने इसमें डाला है उसे हमें अच्छी तरीके से सुखा लेना है। तो देखिए लगभग दूध हमारा पंद्रह से बीस मिनट में ही अच्छी तरीके से सूख चुका है और जो हमारा हलवा है वो एकदम तैयार है। अब इसके ऊपर मैं यहाँ पे एक से दो चम्मच घी और ऐड करूँगी। इससे हमारा हलवा बहुत ही शाइन करेगा और बहुत ही टेस्टी बनेगा। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। फिर इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे चीनी। मैं यहाँ पे एक कप चीनी लूँगी। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। चीनी को डालने के बाद हम इसे कम से कम दो से तीन मिनट तक अच्छी तरीके से और पका लेंगे। जो चीनी है वो अच्छी तरीके से ताकि मेल्ट हो जाए। तो देखिए हमारी चीनी जो है वो अच्छी तरीके से मेल्ट हो चुकी है। तो जो ड्राई फ्रूट हमने रखा था फ्राई करके उसे हम पतला पतला काट के इसके ऊपर अब डाल देंगे। आपको और भी कोई ड्राई फ्रूट्स अगर पसंद हो तो इस स्टेज पे आप वो भी इसमें डाल सकते हैं। तो देखिए मैंने सिर्फ इसमें बादाम ही ऐड किया है।
अब हमारा हलवा सर्व करने के लिए एकदम रेडी है तो हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं और थोड़ा ठंडा होने के बाद हम इसे सर्व करेंगे। अगर आपको गरम ही पसंद है तो आप गरम भी इसे इंजॉय कर सकते हैं। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। ये गाजर के हलवे की रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। बाय।